Hello everyone, welcome back to Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं बेटा कि हमने CLASS9 ICSE CHEMISTRY का चैप्टर नंबर वन हमने स्टार्ट किया हुआ है, उसके पार्ट सी को हमने स्टार्ट कर लिया था। आज के लेक्चर के अंदर हम उसका जो नेक्स्ट टॉपिक है that is PERCENTAGE COMPOSITION, इसको स्टडी करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बेटा, आज हमने जो टॉपिक डिस्कस करना है उसका नाम है PERCENTAGE COMPOSITION। PERCENTAGE COMPOSITION of a compound is the percentage by weight of each element present in it. देखिए बहुत सिंपल सी बात है, अगर आपने इस चीज को अच्छे से समझना है ना तो मैं आपको पहले एक एग्जांपल देता हूं, उससे आपको बहुत क्लैरिटी हो जाएगी कि एग्जैक्टली क्या है ये। देखिए बेटा, मान लीजिए मेरे पास ये एक मैंने एक कंपाउंड लिख दिया Na2SO4। अब इसमें Na2SO4 है तो ये है बेटा आपका sodium sulphate. What is this? Sodium sulphate. अब ना मुझे एक्चुअली में ये जो पूरा मॉलिक्यूल आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये पूरा मॉलिक्यूल जो है, जो ये आपको कंपाउंड आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसका ना मुझे वेट फाइंड करना है, ठीक है। अब उसके लिए मुझे क्या पता होना चाहिए? मुझे पता होना चाहिए हर एक एटम का एटॉमिक मास। जैसे कि अगर मैं सोडियम की बात करूं, इसका जो एटॉमिक मास होता है, जिसको हम मास नंबर भी कह देते हैं, ठीक है, तो वो है 23। अब क्योंकि दो ऐसे एटम बेटा इसमें प्रेजेंट है, इसलिए टू इंटू ट्वेंटी थ्री मैं यहाँ पे कर दूंगा। प्लस अगर मैं सल्फर की बात करता हूं तो इसका जो एटॉमिक मास है, जो एटॉमिक नंबर है बेटा, इसका एटॉमिक नंबर नहीं कहूंगा, मास नंबर जो इसका है वो होता है 32, तो यहाँ पे हमारा 32 यूज हो जाएगा। प्लस अगर ऑक्सीजन की बात करूं तो उसका जो मास नंबर है वो 16 होता है, तो क्योंकि चार हैं ऑक्सीजन के एटम तो इसको 16 इंटू फोर कर दूंगा। बस अब जब मैं इनको ऐड करूंगा बेटा तो इसका जो ये जो मैं लिख रहा हूँ ना 23, 32, 16, इन सब के यूनिट जो है बेटा वो क्या है, ए एम यू होता है, that is atomic mass unit. और ग्राम में बेटा वन ए एम यू कितना होता है ये डिटेल मैं आपको ऑलरेडी पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ, प्लीज वो वीडियो को ध्यान से देखना, आपको आइडिया लग जाएगा। अब बात आती है बेटा कि इनका सम करेंगे तो क्या मिलेगा। जैसे कि अगर मैं इनको बेटा ऐड करूं तो 23 इंटू टू करूं तो मेरा गया 46 आपका। अच्छा, ये 32 का 32 ही रहेगा, प्लस ये 16 इंटू अगर मैं 4 कर देता हूँ बेटा तो मेरे पास 64 आपके पास यहाँ पे बनेगा। अब चलिए जल्दी से इनको ऐड कर दें तो 6 4 हमारे पास हो गया बेटा दैट इज, uh, 10, 10 और, uh, ये हमारे पास हो गया 2, दैट इज 12, तो 12 है तो यहाँ पे 2 लिख देता हूँ बेटा आपका।
और ये आ गया 142। तो बेसिकली 142 AMU हमारा वेट है इस पूरे कंपाउंड, मतलब एक मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड का Na2SO4। तो अब मुझे ना ये पता करना है कि बाय वेट जो सोडियम है वो कितना प्रेजेंट है इस सोडियम सल्फेट के अंदर, मतलब अगर उसकी PERCENTAGE मुझे निकालनी है तो अब वो कैसे फाइंड करेंगे। तो बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल है, कोई इतनी बड़ी मतलब you can say rocket science नहीं है, बहुत आराम से कर सकते हो। जैसे कि बेटा सोडियम है, अब सोडियम का जो मास नंबर है वो 23 है, तो उसका वेट है बेटा 23 है आपका, क्योंकि दो प्रेजेंट है इसलिए टू इंटू ट्वेंटी थ्री है। तो बेटा देखो PERCENTAGE अगर निकालनी हो तो बहुत सिंपल फॉर्मूला है कि जिस एलिमेंट का आप निकालना चाहते हो उसका टोटल वेट एक मॉलिक्यूल में कितना है वो न्यूमरेटर में रखो, डिनोमिनेटर के अंदर पूरे कंपाउंड का वेट रख दीजिए, ठीक है, और 100 से मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे कि 23 जो है, थ्री टू या सिक्स, टू टू या फोर, फोर्टी सिक्स ऊपर आ जाएगा बेटा, और नीचे आ जाएगा बेटा इसका टोटल मास जो कि 142 है आपका। इसको कर दो आप इंटू 100 बेटा, and that will be the PERCENTAGE composition of sodium in sodium sulphate. मान लो अगर मुझे कोई कहता है कि सर एक बात करो कि मुझे सल्फर का बताओ PERCENTAGE composition कितना है, तो बस कुछ नहीं करूँगा बेटा, सल्फर एक ही है यहाँ पर, तो 32 लूँगा बेटा, उसको डिवाइड करूँगा टोटल मास के साथ, 142 इंटू 100 कर दूँगा, जो भी आंसर आएगा बेटा that will be your, your PERCENTAGE composition of sulphur in sodium sulphate. Oxygen का करना हुआ तो ये बेटा टोटल मास है बेटा इसका 16 फोर अगर मैं करता हूं तो मेरे को अभी मैं बताया 64 होता है बेटा आपका ये, तो 64 डिवाइड बाय 142 कर दूँगा बेटा इंटू 100 कर दूँगा, तो मुझे PERCENTAGE composition मिल जाती है किसकी, ऑक्सीजन की, किसमें, सोडियम सल्फेट। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पता होनी चाहिए किसी का भी एटॉमिक मास निकालने के लिए वो है उनका मास नंबर, मास नंबर, ठीक है। तो, अ, जैसे कि सोडियम था, सोडियम बेटा नीचे 1123 होता है, नीचे एटॉमिक नंबर होता है, ऊपर होता है मास नंबर, तो मास नंबर बेटा हमें पता होना चाहिए, ठीक है। उसकी हेल्प से हम उनकी जो PERCENTAGE composition है वो आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। I hope आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा कि PERCENTAGE composition क्या होती है। गुड, चलिए अब मैं आपको कुछ न्यूमेरिकल्स करवाता हूं जिसके हेल्प से आपको इसके बारे में और अच्छे से समझ में आएगा। तो चलिए अब हम वही करते हैं। कहता है calculate the PERCENTAGE of hydrogen in water. देखिए आप जानते हो बेटा कि जो वाटर है वो हमारा H2O होता है, इसमें हमारे पास दो एटम्स होते हैं हाइड्रोजन के और एक एटम बेटा हमारे पास ऑक्सीजन का होता है। कोई मुझे कहता है कि सर मेरे जो ये जो पानी है that is water जो है H2O है, अगर मुझे इसका मास फाइंड करना है that is molecular mass, molecular mass अगर मुझे किसका पता करना है बेटा आपका H2O का पता करना है तो मैं क्या करूँगा, मुझे पता बेटा हाइड्रोजन का जो दिया भी हुआ है यहाँ पे कि इन AMU कितना होता है, वन होता है, तो यहाँ पे लेकिन दो हाइड्रोजन के एटम है तो टू इंटू वन कर दूँगा बेटा, प्लस ऑक्सीजन का सिर्फ एक ही एटम है तो यहाँ सिक्सटीन कर दूँगा। इन टोटल बेटा हमारे पास यहाँ पर दैट इज 18 AMU हमारे पास आंसर आ जाएगा, जो कि एक मॉलिक्यूलर मास है। अच्छा, इसने मुझे बोला है कि find the percentage of hydrogen in water, तो बहुत सिंपल है, मुझे सिर्फ क्या करना है, अगर मुझे निकालना है PERCENTAGE ऑफ हाइड्रोजन, अगर मुझे इसके अंदर फाइंड आउट करना है तो बस मैं क्या करूँगा, हाइड्रोजन का मास लूँगा जो प्रेजेंट है इसके अंदर, वो यहाँ पे दो हैं हाइड्रोजन के एटम, तो मॉलिक्यूल वाइज बेटा H2 है इसके अंदर, तो मैंने क्या करना है, बस टू ऊपर लिख दूँगा, नीचे जो टोटल है बेटा 18 वो लिख दूँगा और इंटू यहाँ पे मैं 100 कर दूँगा, तो बस दैट्स इट, मेरा PERCENTAGE में आ जाएगा। सो, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो आ, मेरे पास बेटा ये देखो ये यहाँ से कैंसिल होगा तो ये वन बाय नाइन होगा। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो इलेवन पॉइंट वन परसेंट के करीब ये PERCENTAGE में होता है हमेशा याद रखना, तो ये हमारे पास आ जाएगा। तो बेटा इसका कहने का मतलब क्या है, मैं मतलब आपको समझाऊँगा, डोंट वरी। मतलब सिर्फ ये है आपका कि अगर मैं 100 ग्राम मान लो वाटर ले लेता हूँ, 100 ग्राम क्या ले लेता हूँ, वाटर ले लेता हूँ, तो उसके अंदर 11.1 ग्राम जो है वो मेरा क्या प्रेजेंट है, वहाँ पे हाइड्रोजन प्रेजेंट है। देखो कितना सिंपल सा बात है, क्योंकि PERCENTAGE 100 में ली जाती है ना, तो हमने 100 ग्राम भी ले लिया सीधा। तो अगर मान लीजिए मेरे पास 100 ग्राम क्या है, पानी है, तो उसमें से 11.1 ग्राम क्या होगा, मेरा हाइड्रोजन प्रेजेंट होगा। चलिए मैं आपको नेक्स्ट न्यूमेरिकल भी करके दिखाता हूँ। फिर आता है बेटा calculate the percentage of nitrogen in urea, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है जी, आराम से करेंगे हम इसको। तो हमारे पास क्या दिया हुआ बेटा, यूरिया दिया हुआ है। उस यूरिया का जो हमारे पास फॉर्मूला है वो है N H two C O N H two, right. तो बाकी सब में बेटा आपको ये रिलेटिव एटॉमिक मास जो है, आर ए एम का मतलब यही होता है रिलेटिव एटॉमिक मास, वो दिया हुआ है। ये 14 है, इसका 12 है, इसका 16 है, 1 है। आगे आप ए एम यू लिख सकते हो क्योंकि इसका यूनिट होगा बेटा हमारा। तो पहले हम काम करते हैं इस पूरे मॉलिक्यूल का ना जो वेट है या मास है वो फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है, दैट इज मॉलिक्यूलर वेट अगर मुझे बेटा पता करना है इस यूरिया का, तो मैं क्या करूँगा, नाइट्रोजन यहाँ पे बेटा दो दिए हुए हैं, राइट, और एक नाइट्रोजन का जो मास है बेटा 14 है, तो मैं बस टू इंटू यहाँ पे बेटा 14 कर दूँगा, प्लस अब मैं बात करने लगा हूं बेटा कार्बन की। कार्बन कितना है इसमें? कार्बन है सिर्फ एक, एक कार्बन है, तो वन इंटू कार्बन का बेटा मास दिया हुआ है दैट इज ट्वेल्व, वो यहां पे डाल दूंगा। अब हम बात कर लेते हैं बेटा ऑक्सीजन की। जब मैं ऑक्सीजन की बात करता हूं तो ऑक्सीजन बेटा मेरे पास सिर्फ एक ही है, तो वन इंटू सिक्सटीन कर दूंगा प्लस। अब अगर मैं बात करता हूं बेटा नेक्स्ट दैट इज, uh, हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन देखोगे तो यहाँ पे चार हैं, इसलिए मैं फोर इंटू हाइड्रोजन एक बेटा वन यहाँ पे कर दूंगा एंड दैट्स इट। तो जब आप इसको बेटा सोल्व करते हो तो आपको पता है बेटा ये आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी एट और ये आपका हो गया बेटा ट्वेल्व और यहाँ पर बेटा आपके आ गया सिक्सटीन और ये आ गया चार, राइट। आप इन सबको ऐड कर दीजिए तो ये टेन हो गया, टेन ट्वेंटी, तो जीरो टू यहाँ पर आ गया, two two four five and six, तो हमारे पास बेटा सिक्सटी जो है वो यहाँ पर वैल्यू आ जाती है। ठीक हो गया। अब मुझे बस ये फाइंड करना था कि इसमें नाइट्रोजन PERCENTAGE वाइज कितना परसेंट, मतलब प्रेजेंट है। सो PERCENTAGE ऑफ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ठीक है, कोई टेंशन नहीं लेनी बेटा, आप इस बात को आप समझेंगे। तो मेरे पास बेटा इन नाइट्रोजन का टोटल वेट कितना है यहाँ पे, दैट इज ट्वेंटी एट है, तो बस मैं ट्वेंटी एट ऊपर लिखूंगा, टोटल जो है वो नीचे सिक्सटी आ जाएगा बेटा आपका, इंटू मैं यहाँ पे हंड्रेड कर दूंगा। तो जैसे आप इसको सॉल्व करते हो बेटा आपका आंसर forty six point six seven percent बेटा आपकी आ जाएगी। तो मेरे कहने का सिर्फ मतलब यहाँ पे यही है कि अगर इस पूरे, अ, मतलब इस पूरे अगर मैं, अ, क्या कहते हैं इसको मॉलिक्यूल की बात करूं तो इसके अंदर न-, जो नाइट्रोजन है वो forty six point six seven percent मौजूद है। अब ग्राम्स की टर्म में बोलूं तो सिंपल सी बात यह है कि अगर मैं सौ ग्राम यूरिया ले लेता हूं, अगर सौ ग्राम अगर मैं यूरिया ले लेता हूं तो उसमें मेरा forty six point six seven gram जो होगा वो नाइट्रोजन होगा। तो बेटा ये मतलब होता है इसका बस, ठीक है। ये ना एक्चुअली क्या होता है ना बेटा, सिंपल सी बात है कि किसी एटम को मतलब हम देख सकते नहीं है, बट उनकी मेजरमेंट्स करनी होती हैं, तो ये सब तरीके हैं बेटा जिनसे हम वो सब करते हैं, राइट। तो ये क्या है, अगर मैं सौ ग्राम क्या ले लूं, यूरिया ले लूं, तो ये उसके लिए था। आई होप बेटा आपको ये वाला जो पार्ट है ये भी समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा अपने थर्ड न्यूमेरिकल की। सो नेक्स्ट बेटा मेरे पास आता है calculate the percentage composition of various elements in, element मतलब होता है हर एक सिंगल एटम के बारे में बताओ आप, ठीक है। तो थोड़ा लेंदी रहेगा बट और कुछ नहीं है, एक समय में करना है, एक जैसे ही है। देखिए मेन बात तो यही है कि हमें, अ, इसके अंदर, अ, पहले इसका टोटल जो वेट है वो, मतलब जो मोलिकुलर वेट है वो मुझे फाइंड करना है और उसके बाद हर एक को इंडिविजुअली मैं सॉल्व कर लूंगा। तो बहुत ईजी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जल्दी से काम करते हैं कि इसका जो मोलिकुलर वेट है, ठीक है, मोलिकुलर वेट है हम वो बड़ा यहाँ पे पहले, अ, मतलब कैलकुलेट कर लेते हैं।
ठीक है? सो मैं पहले क्या करूँगा बेटा यहाँ पे आ, आ, मेरे पास यहाँ पे Na2CO3 है जो कि सोडियम कार्बोनेट है। और देखिए जो मैंने मॉलिक्यूलर वेट का है उसी को ही रिलेटिव एटॉमिक मास भी कहा जाता है, ठीक है? तो कोई डिफरेंस नहीं है। अगर मैंने आपको ये सब बातें अपने जो पिछली वीडियो है उसमें अच्छे से बता चुका हूं मैं। अब देखिए बेटा यहाँ पे क्या करना है कि पहले हम इसको फाइंड कर लेते हैं बेटा कि मेरे पास सोडियम यहाँ पे 23 दिया हुआ है तो 23 इंटू टू कर दूंगा क्योंकि दो दिए हुए हैं। उसके बाद बेटा कार्बन तो एक ही है तो 12 इंटू वन प्लस ऑक्सीजन तीन है यहाँ पे तो थ्री इंटू सिक्सटीन कर दूंगा। आप इसको सोल्व कर लीजिए बेटा, आपका आंसर 106 AMU आ जाएगा, जिसको हम एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं। आ, बस जी, अब मुझे क्या करना है, मुझे अब हर एक हर एक एलिमेंट का जो PERCENTAGE COMPOSITION है वो पता करनी है। तो देखिए बेटा, अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले that is PERCENTAGE composition, that is composition of sodium, ठीक है, मतलब Na की बात हो रही है। तो बेटा Na bye मतलब मास कितना प्रेजेंट है बेटा इसके अंदर, तो यहाँ पे दो है तो 23 इंटू टू कर देंगे, that will be 46। तो 46 लिख दिया बेटा, डिवाइड बाय टोटल कितना है बेटा 106 और इंटू बेटा मैं यहाँ पे 100 कर दूंगा क्योंकि PERCENTAGE आएगी। बेटा आप जैसे ही आप इसको अब सॉल्व करेंगे तो जो आपका आंसर है बेटा वो आ जाता है that is 43.4% आपके पास आ जाएगा। इसका मतलब है कि अगर मैं 100 ग्राम सोडियम कार्बोनेट लेता हूं तो उसमें 43.4 ग्राम जो है वो हमारा सोडियम प्रेजेंट होगा, ठीक है। ये समझने की बात है, इस बात को समझो, ठीक है। फिर बेटा हमारे पास आता है the PERCENTAGE composition of carbon की मुझे निकालनी, क्योंकि हर एक का इंडिविजुअली बोला ना, इसलिए मैं कर रहा हूँ, और कोई और कोई रीजन नहीं है। तो अब कार्बन की अगर बात करूं बेटा तो मेरे पास यहाँ पे बेटा 12 आ जाएगा, डिवाइड बाय बेटा 106 होगा, इंटू हंड्रेड हो जाएगा। बस that's it, आप इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके पास बेटा आंसर आ जाएगा 11.3%। तो बेटा आपके पास यहाँ पे कार्बन हो गया। और उसी तरह अगर मैं PERCENTAGE COMPOSITION निकाल रहा हूं बेटा किसका, ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन के तीन मतलब एलिमेंट्स इसमें होंगे, मतलब तीन बेसिकली एटम्स हैं इसके अंदर। तो मैं थ्री इंटू सिक्सटीन देखूंगा यहाँ पर। आप जानते हो बेटा कि आ, ये जो है आपका 48 होता है, तो 48 डिवाइड 48 कहां से आया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, ठीक है ना, तब आया 48। 106 कर दूंगा बेटा, इंटू हंड्रेड परसेंट गया, और जैसा आप इसको सॉल्व करते हो बेटा आपका आंसर 45.3, 45.3% आपके पास आ जाएगा, ठीक है। आपको मैंने क्या कहा था बेटा कि इन टोटल ये पूरा 100% होता है, तो अगर आप इन तीनों को ऐड करें तो आपका आंसर 100% आना चाहिए, ठीक है। और अगर आप ध्यान से देखो तो आपका आंसर आ भी रहा है, क्योंकि देखो थ्री थ्री six six और four ten zero one carry मतलब four five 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 ten एक वहाँ चला गया और हमारे पास जो आंसर है वन ऊपर आ जाएगा तो four that is five six and four ten hundred hundred percent बन रहा है टोटल यस सो मैंने वही आपको कहा ना कि उसी टोटल हंड्रेड परसेंट में से कितना परसेंट सोडियम है, कितना कार्बन है, कितना ऑक्सीजन है, ये आसानी से फाइंड आउट किया जा सकता है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। चलिए अब हम बात करते हैं बेटा अपने आखिरी न्यूमेरिकल की। तो ये आपका बेटा आखिरी न्यूमेरिकल है। इस न्यूमेरिकल के अंदर बोल रहा है find the that is the percentage mass of water water ठीक है? इसका मतलब है कि इस बार इंडिविजुअली एक एटम की बात नहीं हो रही, पूरे एक मॉलिक्यूल की बात हो रही है। तो मतलब इसकी बात हो रही है। मैं इसका बेटा अलग से आ, मास निकालूँगा। मैं इस पूरे का अलग से बेटा मास निकालूँगा ठीक है? एंड डिवाइड करके इंटू हंड्रेड करके उसका PERcentage फाइंड आउट कर लूँगा। तो बहुत ईजी है। तो पहले मैं काम करता हूँ मोलिकुलर जो हमारे पास वेट है H2O का पहले वो फाइंड कर लेते हैं ठीक है? तो मोलिकुलर वेट बेटा अगर हम बात करते हैं that is किसका? H2O का। वैसे मैं फाइंड कर सकूँ अठारह ग्राम होता है मैं फिर भी आपके लिए कर देता हूँ कि टू इंटू वन क्योंकि हाइड्रोजन का वन होता है बेटा वैल्यू एंड ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है और एक ही है, इसलिए बेटा एटीन ए एम यू बेटा आपके पास यहाँ पे आ जाता है। अब अगर मैं बात करता हूँ N A two C O three dot ten H two O की तो अब इसका मतलब क्या है बेटा, मैं ज़रूर आपके साथ ये जो है डिस्कस करूँगा। बात यह है कि बेटा जो सोडियम है इसका 23 होता है तो 23 इंटू मैं टू कर दूँगा प्लस जहाँ तक कार्बन है बेटा इसका वैल्यू 12 होती है तो 12 आ जाएगा प्लस ऑक्सीजन है 16 होता है, तीन है बेटा लगेगा यहाँ पे प्लस अब यहाँ के लिए क्या करना है कि ये 10 है, इन दोनों से मल्टीप्लाई हो रहा है राइट तो 10 को बाहर रखो और इसका जो मोलिकुलर वेट मैंने फाइंड किया है वो अंदर रख दो दैट इज़ 18 यहाँ पर आपके पास आ जाएगा, तो वो 180 बेसिकली आपका हो जाएगा। तो दैट्स इट जब आप इसको सॉल्व करते हो बेटा आपका 286 AMU बेटा आपके पास आया, तो बहुत सिंपल है 286 आपके पास AMU आ जाएगा। बस जी, अब मुझे कहा गया था कि जो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है ना पानी का इसके अंदर, उसका PERcentage जो है COMPOSITION फाइंड करनी है, बहुत इजी है। तो PERcentage मास ऑफ़ वाटर अगर मुझे फाइंड करना है तो देखो पानी कितना प्रेजेंट है बाय मास पहले वो देखो, ये एक मॉलिक्यूल का है, यहाँ पे 10 है तो इसलिए 180 आएगा, पहले तो ये समझो ध्यान से, ठीक है, 18 मत लिख देना, 10 है इसलिए 180 डिवाइड बाय 286 करूँगा बेटा, इंटू मैं यहाँ पे 100 कर दूँगा। जैसे आप इसको सोल्व करते हो आपका आंसर बेटा दैट इज़ 62.9% आ जाता है। तो ये बेटा आपका यहाँ पर वैल्यू आ जाती है। तो इसका मतलब सिर्फ़ इतना है कि वही अगर मैं 100 ग्राम मतलब वॉशिंग सोडा जो क्रिस्टल्स है अगर वो लेता हूँ तो उसमें 62.9 ग्राम जो होगा वो पानी के उसमें मॉलिक्यूल्स होंगे। आई होप आपको ये जो PERcentage COMPOSITION है और ये न्यूमेरिकल है वो समझ में आ गया होगा।
ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर बेटा हमने स्टडी किया PERCENTAGE COMPOSITION के बारे में और साथ ही साथ हमने कुछ न्यूमेरिकल के थ्रू ये सीखा कि उसको कैसे फाइंड आउट किया जाता है। इसके साथ हमारा जो पहला चैप्टर है उसके सी पार्ट तक की जो थ्योरी है वो हमने डिस्कस कर ली है। बाकी अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम इसकी जो एक्सरसाइज है उसको डिस्कस करेंगे और ये हमारा पहला चैप्टर जो है वो खत्म हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.